नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel teaching exam overload पे। साथियों, आप सबकी ctet की तैयारी अच्छे से चल रही होगी। आज से मैथ पेडागॉजी की क्लासेज स्टार्ट कर रहा हूं, जिसमें आज मैथ पेडागॉजी की पहली क्लास है, जिसमें हम लोग वेन हीले थ्योरी पढ़ेंगे, ज्यामिति चिंतन सिद्धांत जिसको भी हम लोग कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है, यहाँ से आपको हर बार पेपर में एक से दो नंबर के प्रश्न जरूर मिलते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है, आप लोग अच्छे से देखिएगा। मैं ऑनलाइन में जो प्रश्न पूछे हैं उसको भी पहले मैं थ्योरी करवाऊंगा, उसके बाद प्रीवियस ईयर पेपर में जो प्रश्न बनते हैं आए हुए थे उनको भी सॉल्व करवाऊंगा। तो आपके सारे कंटेंट और प्रश्नों के साथ आपका वेन हीले थ्योरी क्लियर हो जाएगी। तो आज के सेशन को स्टार्ट करने के पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चलिए फिर हम आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो वेन हीले थ्योरी है क्या, पहले हम लोग इसको समझते हैं कि तो जो जियोमेट्रिकल होता है, जियोमेट्रिकल के बारे में जानने के लिए ही इस थ्योरी को उन्होंने दिया था वेन हीले ने। इसमें क्या होता है, इसमें प्रमाणिक मापों का इस सिद्धांत में इन्होंने बताया था। इसमें बच्चे जो होते हैं जियोमेट्री को किस प्रकार सीखते हैं, इसके लिए इन्होंने पांच स्टेज बताई थी। तो जियोमेट्री को जियोमेट्री को किस प्रकार सीखा जाता है, इसी के लिए इन्होंने पांच स्टेज बताई थी। अब एक चीज़ यहाँ पे प्रश्न यह बनता है कि स्टेज कितनी बताई थी, पाँच बनाई थी, लेकिन लेवल कितने हैं, लेवल चार हैं। तो आपके प्रश्न पेपर में बन चुका है, इसमें आप लोग डाउट मत होइएगा। स्टेजेस पाँच बताई थी लेकिन लेवल चार, क्योंकि लेवल जीरो से शुरू होता है, लेवल जीरो वन टू थ्री फोर, इसलिए ले, लेवल चार तक था और स्टेजेस पाँच थी। इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक। तो इसमें क्या होता है, इसमें जियोमेट्रिकल को किस प्रकार सीखते हैं, इसके लिए इन्होंने पांच स्टेप बताई थी। बच्चा कैसे कैसे किस स्टेज में क्या जानता है, हाँ, रेक्टेंगल के बारे में कब पता चलता है इसको, शेप के आकारों के बारे में कैसे पता चलता है। तो एक एक करके आइए हम लोग देखते हैं। पहला होता है लेवल जीरो, जिसको हम लोग चासूसीकरण भी बोलते हैं, यानी विजुअल चासूसीकरण में जो होता है, इसमें जो बच्चा होता है, बच्चा चीज़ों को सिर्फ जानते हैं, उन्हें देखकर उनकी इमेज बना लेते हैं। इसमें बच्चा आकृतियों की दिखावट के अकॉर्डिंग उनका क्लासिफिकेशन करता है। तो इसमें बच्चा जो होता है वह चीज़ों को सिर्फ जानते हैं, उन्हें देखकर उनकी इमेज बना लेते हैं। इसमें बच्चा आकृति की दिखावट के अकॉर्डिंग उनका क्लासिफिकेशन करता है। जैसे इमेज के माध्यम से समझते हैं हम लोग, जैसे बच्चों को ऐसा फिगर दिखाया जाएगा तो बच्चा कहेगा यह बिस्किट है, गोल गोल ऐसे रोटी दिखाई जाएगी तो बोलेगा ये रोटी है, उसको गो, गोल चीज़ कुछ भी दिखाई जाएगी तो बोलेगा रोटी है, ऐसे आकार की कोई चीज़ें दिखाई जाएगी बोलेगा बिस्किट है। तो वह भी सिर्फ इमेज को देखकर उसके हिसाब से इमेज बना लेता है। तो जिससे आकृति की दिखावट के अकॉर्डिंग उनका क्लासिफिकेशन करता है। जैसे चीज़ें दिखेंगी उसी के साथ बताएगा बिस्किट है, गोल चीज़ें कोई दिखाई जाएगी बोलेगा यार रोटी है। तो बच्चा सिर्फ ऐसे समझ पाता है। उसके बाद हम लोग, बच्चा थोड़ा और बड़ा होता है, अगले लेवल में आता है, जिसको हम लोग लेवल विश्लेषण या एनालिसिस भी बोलते हैं। इसमें जो होता है बच्चा चीज़ों के जियोमेट्रिकल नाम जानना शुरू कर देता है। इसमें बच्चा जो होता है चीज़ों के जियोमेट्रिकल नाम जानना शुरू कर देता है। जैसे बच्चों को अभी तक बच्चों को गोल चीज़ दिखाई दे दी जाती थी तो बच्चा बोलता था रोटी है, लेकिन अब गोल चीज़ दिखाई देगा बोलेगा रोटी तो सर्कल की तरह दिखती है। हम्म, उसको क्या कहते हैं, बिस्किट दिखाया जाएगा तो बोलेगी बिस्किट तो रेक्टेंगल की तरह दिखता है। यानी बच्चा अब नाम जानना शुरू कर देता है, जियोमेट्रिकल नाम जानना शुरू कर देता है इसमें। तो उसके बाद बच्चा जैसे थोड़ा और बड़ा होता है, अगली स्टेज लेवल में आ जाता है लेवल टू, जिसको हम लोग अनौपचारिक निगमन यानी इनफॉर्मल रिडक्शन भी बोलते हैं। इसका एक नाम ऑनलाइन पेपर में और पूछा गया था, रिलेशनशिप। रिलेशन की भी जब बात की जाए तो वो लेवल टू में आता है, ठीक। तो इसको भी आप लोग जानते रहिए। इसमें बच्चा जो होता है आकृतियों के बीच रिलेशन बनाना स्टार्ट कर देता है उनकी सिमिलरिटी के बेस पर। इसमें बच्चा जो होता है आकृतियों के बीच रिलेशनशिप बनाना स्टार्ट कर देता है उनकी सिमिलरिटी के बेस पर। जैसे कि बच्चों को रेक्टेंगल दिखाया जाएगा, स्क्वायर दिखाया जाएगा, बच्चा बोलेगा थोड़ा इसको और बढ़ा देंगे तो ये भी रेक्टेंगल बन जाएगा। हम्म, इसमें भी 90 डिग्री होता है, इसमें भी 90 डिग्री होता है। तो बच्चे आपस में रिलेशन बनाना स्टार्ट कर देते हैं दोनों के बीच में। तो इसी को हम लोग बोलते हैं लेवल टू अनौपचारिक या इनफॉर्मल डिडक्शन। इसमें बच्चे आकृतियों के बीच रिलेशन बनाना स्टार्ट कर देते हैं उनकी सिमिलरिटी के बेस पे, ठीक। उसके बाद अगला लेवल आता है लेवल थ्री, जिसको हम लोग औपचारिक या फॉर्मल रिडक्शन बोलते हैं। इसमें बच्चा जो होता है आकृतियाँ शेप के फार्मूले ढूंढने लगता है। इसमें बच्चा जो होता है वह आकृतियों शेप का फार्मूला ढूंढने लगता है। जैसे बच्चों को फिगर दिखाया जाएगा तो बच्चा बोलेगा रेक्टेंगल का एल गुणे बी होता है, हाँ, फार्मूला निकालने लगेगा। Perimeter two L plus B होगा, हाँ, ऐसे स्क्वायर का फोर ए निकाल फार्मूला, तो सबका फार्मूला निकालने लगता है, फार्मूला जानने लगता है बच्चा, ढूंढने की कोशिश करता है। उसके बाद अगला लेवल आता है लेवल फोर, दृढ़ता या रिगर। इसमें बच्चा जो होता है तो अपने ज्यामितीय चिंतन के अकॉर्डिंग खुद से चीज़ें बनाता है। तो लेवल फोर दृढ़ता, जिसमें इसमें बच्चा जो होगा अपने ज्यामितीय चिंतन के अकॉर्डिंग खुद से चीज़ें बनाना स्टार्ट कर देता है। इसी को हम लोग लेवल फोर यानी दृढ़ता बोलते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे, वेन हीले ने पांच स्टेजेस बताई थी, चार लेवल बताया था। इन्होंने जियोमेट्रिकल को कैसे सीखा जाता है, बच्चे कैसे सीखते हैं, इसके बारे में बताया था। जियोमेट्रिकल थिंकिंग पेपर में डायरेक्ट यहाँ से प्रश्न बन गया है। जियोमेट्रिकल थिंकिंग किसने दिया था, तो वेन हीले ने दिया था, ठीक। लेवल जीरो जो चासूसीकरण होता है, इसमें बच्चा चीज़ों को सिर्फ जानते हैं, उन्हें देखकर उनकी इमेज बना लेते हैं। इसमें बच्चा आकृतियों के दिखावट के अकॉर्डिंग उनका क्लासिफिकेशन करता है। उसके बाद अगला लेवल होता है लेवल वन विश्लेषण। इसमें बच्चा चीज़ों जियोमेट्रिकल का नाम जानना शुरू कर देते हैं। जैसा कि ये बच्चों को गोल चीज़ें दिखाई जाएगी तो रोटी देखेगा तो बोलेगा रोटी तो सर्कल की तरह है, बिस्किट दिखाओगे बिस्किट बोलेगा सर्कल रेक्टेंगल की तरह है। और लेवल उसके बाद अगला लेवल आता है लेवल टू अनौपचारिक निगमन। इसमें बच्चा आकृतियों के बीच रिलेशन बनाना स्टार्ट कर देते हैं उनकी सिमिलरिटी के बेस पर। उसके बाद अगला लेवल आता है औपचारिक या फॉर्मल। इसमें बच्चा आकृति शेप और फार्मूला ढूंढने लगता है। उसके बाद लेवल फोर दृढ़ता आ जाती है। इसमें बच्चा जो होता है ज्यामितीय चिंतन के अकॉर्डिंग खुद से चीज़ें बनाना स्टार्ट कर देते हैं। चलिए अब हम ऑनलाइन पेपर में जो प्रश्न पूछे गए हैं उनको करके देखते हैं। तो पहला प्रश्न यहाँ से यह पूछा गया था कि वेन हीले सिद्धांत के अनुसार ज्यामितीय चिंतन के पांच स्तर हैं, दृढ़ता वेन हीले सिद्धांत के किस स्तर का प्रतिनिधित्व करता है? According to van Hiele theory there are five level of thinking in geometry.
Rigour represent which level of Van Hiele theory. तो बताइए आप लोग, पहले स्तर में आएगा, दूसरे स्तर में आएगा, तीसरे स्तर में आएगा, चौथे स्तर में आएगा? तो अभी मैंने ऊपर आपको पढ़ाया था रीगर जो है लास्ट स्टेज थी ना, रीगर लेवल फोर में आएगा ना। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? लेवल फोर स्तर हो जाएगा, यानी इसका चौथा सही हो जाएगा, ठीक, लेवल फोर। चलिए हम लोग अगले प्रश्न को देखते हैं। एक सात वर्ष का लड़का है जो सभी चार भुजाओं वाली नियमित आकृतियों को वर्गों के रूप में पहचानता है। वह नीले के अनुसार वह ज्यामितीय चिंतन के किस अवस्था चरण में है? तो सात वर्ष का जो लड़का है वह सभी चार भुजाओं वाली नियमित आकृति को वर्गों के रूप में पहचानता है। तो वह नीले के अनुसार वह ज्यामितीय चिंतन के किस अवस्था में है, बताइए आप लोग। स्तर फोर निगमन में है, स्तर थ्री अनौपचारिक निगमन में है, स्तर टू विश्लेषण में है, स्तर जीरो प्रत्यक्षीकरण में है। तो बताइए आप लोग, तो विजुअलाइजेशन में है ना, वह स्तर जीरो पे है ना अभी तो, अभी तो स्तर जीरो पे काम कर रहा है, क्योंकि अभी तो सब क्या बोल रहे हैं, एक सात वर्ष का लड़का जो सभी चार भुजाओं वाली नियमित आकृति को वर्गों के रूप में पहचानता है, तो इसमें तभी सब स्तर जीरो यानी प्रत्यक्षीकरण हो जाएगा ना। उसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वेन हीले के ज्यामितीय तर्क के सिद्धांत का चरण का स्तर नहीं है? इसमें चरण का स्तर नहीं है पूछा गया है। तो पहला दृश्यीकरण, मूर्त संचालन, विश्लेषण, स्वयं सिद्ध या अवगत या एक्सोमेटिक भी जिसको बोलते हैं। बताइए इसमें कौन सा नहीं होगा? तो इसमें कौन सा नहीं हो जाएगा? इसमें मूर्त संचालन की कहीं बात की गई है? मूर्त संचालन आता है किसी स्तर में? नहीं आता ना। तो इसमें क्या हो जाएगा? मूर्त संचालन हो जाएगा, सही। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, एक छात्र कहता है कि समोसे का आकार त्रिभुज जैसा होता है, वह ज्यामिति विवेचन में वेन हीले के अनुसार किस स्तर पे है? तो एक छात्र जो कहता है कि समोसे का आकार त्रिभुज जैसा होता है, वह ज्यामिति विवेचन में कौन वेन हीले के कौन से स्तर पर है? बताइए आप लोग। दृश्यीकरण पे है, विश्लेषण पे है, कि संबंध स्थापित करता है या स्वयं सिद्धि है? तो विजुअलाइजेशन पे है ना, वह दृश्यीकरण पे है ना। अभी मैंने आपको बताया ही था पहले कि समोसे समझकर आकार बता रहा है तो किस आकार में आएगा? विजुअलाइजेशन में आ जाएगा ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वेन हीले द्वारा दिए गए ज्यामिति विवेचन के स्तरों की विशेषता का लक्षण नहीं है? तो निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा वेन हीले द्वारा दिए गए ज्यामिति विवेचन के स्तरों की विशेषता का लक्षण नहीं है? अनुभव आश्रित, विकासात्मक, अनुक्रमिक या आयु आश्रित? तो बताइए आप लोग इसका कौन सा हो जाएगा? तो आयु आश्रित हो जाएगा ना, एज डिपेंड, यही इसका सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। छात्रों को लंबवत विपरीत कोणों के बीच संबंध स्थापित करने के लिए कहा जाता है। वे विभिन्न आकृतियां बनाते हैं, कोणों को मापते हैं और देखते हैं कि शीर्ष शीर्ष विमुख कोण बराबर हैं। इस संबंध में वेन हीले के विचार के अनुसार छात्र निम्न में से किस स्तर पर है? यानी छात्रों को लंबवत विपरीत कोणों के बीच संबंध स्थापित करने को कहा जाता है। संबंध की बात की जा रही है, रिलेशनशिप, रिलेशन किस में आता है आप लोग को भी मैंने बताया था ना। बताइए, प्रत्यक्षीकरण में आएगा कि विश्लेषणात्मक आएगा कि अनौपचारिक निगमनात्मक स्तर आएगा, इनफॉर्मल डिडक्शन या निगमनात्मक, बताइए आप लोग किसमें आएगा। तो इसमें आ जाएगा अनौपचारिक में ना, इसका तीसरा सही हो जाएगा ना, इनफॉर्मल, इसी को तो हम लोग रिलेशन बोलते थे। इसमें बच्चे रिलेशन करने लगते हैं स्क्वायर और रेक्टेंगल के बीच में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। एक बच्चा जो है वर्ग और आयत में अंतर नहीं कर पा रहा है, वह दोनों की दोनों को एक ही श्रेणी में निर्धारित करता है। वेन हिले के ज्यामितीय तर्क के सिद्धांत के अनुसार छात्र किस चरण पे है, बताइए आप लोग। तो वर्ग और आयत में अंतर नहीं कर पा रहा है, तो बताइए कौन से किसमें आएगा। तो अंतर नहीं कर पा रहा है तो दृश्यीकरण स्तर पे हो जाएगा ना, विजुअलाइजेशन में है फिर वह, तो इसमें क्या हो जाएगा, दृश्यीकरण हो जाएगा ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्राथमिक स्तर पर बच्चे दी गई आकृतियों को उनकी दिखावट के आधार पर वर्गीकृत करने में समर्थ हैं। वेन हिले के ज्यामितीय तर्क के चरणों के अनुसार वह कौन से चरण पे हैं? दृश्यीकरण पे, संबंधात्मक पे, अनौपचारिक निगमन चरण पे या औपचारिक निगमन चरण पे? तो बताइए आप लोग किसमें हो जाएगा। तो दृश्यीकरण पे हो जाएगा ना। प्राथमिक स्तर बच्चे दी गई आकृतियों को उनकी दिखावट के आधार पर वर्गीकृत करते हैं, तो दिखावट यानी विजुअलाइजेशन के हिसाब से कर रहे हैं ना, तो पहला सही हो जाएगा ना दृश्यीकरण चरण पे। चलिए फिर आज जो पेपर में ऑनलाइन प्रश्न पूछे गए थे, मैंने उसमें से जो मेन अच्छे प्रश्न थे उनको मैंने कवर किया। मैं आशा करता हूँ आपको वेन हिले थ्योरी अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आप ctet की प्रॉपर तरीके से टॉपिक वाइज तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे चैनल पर ctet की प्रॉपर तरीके से टॉपिक वाइज क्लासेज चलाई जाती हैं और सबकी नोट्स और पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम पे दी जाती हैं। तो आज के सेशन को मैं ही समाप्त करते हैं। कल फिर मिलते हैं किसी नए सेशन के साथ। तब तक हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।